नमस्कार, स्वागत है आपका Yogita Online Classes में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। जो भी स्टूडेंट श्रेष्ठा एग्जाम 2024 में पास किए हैं उसके लिए Counseling का डेट जारी कर दिया गया है। तो चलिए आइए देखते हैं कि Counseling कब से कब तक होगा और कैसे करना है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट राउंड का जो Counseling होना है तो इसके लिए डेट जारी किया गया है 29 जून से लेकर के 10 जुलाई 2024 तक। इसके बीच में आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट राउंड का जो रिजल्ट आएगा कौन सा आपको मिला स्कूल, तो ये 11 जुलाई को आएगा, 11 जुलाई 2024 को। इसके बाद आपको जो स्कूल मिला क्या आप उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको उसके लिए चुनने का विकल्प मिलेगा 11/7/2024 से लेकर के 20/7/2024 के बीच में आपको जो है उसके लिए हाँ भरना है कि हाँ आप उस स्कूल में जाना चाहते हैं। उसके बाद अगर आपने हाँ भर दिया है तो आपको फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए कि आप स्कूल में जा कर के एडमिशन ले लें, उसके लिए 11 जुलाई से लेकर के 20 जुलाई तक आपको समय दिया जाएगा। इसके बीच में आपको एडमिशन लेना, लेना है उस स्कूल में जिसमें आपका सिलेक्शन हुआ है। उसके बाद स-, अगर उसमें आपको नहीं जाना है उस स्कूल में तो आप सेकेंड राउंड रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके लिए डेट है 22 जुलाई से लेकर 29 जुलाई तक, ठीक है। उसके बाद सेकेंड जो होगा रजिस्ट्रेशन तो उसका रिजल्ट आएगा 30 जुलाई को। और उसके बाद फिर इसी तरह से उसमें जो स्कूल मिला उसको अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए हाँ भरने का समय है 31 जुलाई से लेकर के 5 अगस्त तक। और उसके बाद फिर जब आपको स्कूल मिल जाता है तो उसमें एडमिशन करवाने के लिए आपको समय मिलेगा तीस जुलाई इकतीस जुलाई से लेकर के 5 अगस्त तक के बीच में आपको एडमिशन उसमें करवाना है। तो इस प्रकार से डेट शीट आया हुआ है। आगे चलिए देखते हैं इसको आप कैसे डाउनलोड कर पाएंगे इस डेट शीट को। Shreshtha Counseling Date को डाउनलोड करने के लिए आप जाएंगे गूगल में और यहाँ पे लिखेंगे येट एन टी ए, ठीक है, येट एन टी ए लिख करके आप सर्च कर देंगे, ठीक है। उसके बाद ये वेबसाइट आएगा, इसको ओपन कर लीजिएगा। और यहाँ पे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा इम्पोर्टेंट लिंक, इस पे क्लिक कीजिएगा। जैसे इस पे क्लिक करने करेंगे तो यहाँ पे आएगा मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस, ये सेकेंड वाले विकल्प पे आपको चुनना है। जैसे ही चुनेंगे तो आप आ जाएंगे इस वेबसाइट पर। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको यहाँ से कट कर देते हैं। और यहाँ पे आप सेकंड वाला ऑप्शन देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ counselling event of schedule of Shreshtha, तो ये वाला मिल जाएगा, यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये आप इसको आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आगे अगले वीडियो में बताएंगे कि कैसे आपको Counseling करना है, तो इसलिए चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।